मौसम बताता है।
ये हज़रत के पश्चिम से बारिश होगी, इस पर ऑटोमेटिक बूंदे आ जाएंगी, एकदम डार्क हो जाएगा।
कौन सा पत्थर?
जहर मुरा पत्थर, ये हर जहर को मारता है।
जहर मोरा पत्थर। जहर को
सांप सांप बिच्छू कुछ भी काट ले आपको, इसका पानी पिला दीजिए, इसको शिफा मिल जाता है।
जी,
पहले लोग इसको पत्थर तोड़ के ले जा रहे थे, थोड़ा थोड़ा ले आके पानी में डाल के उसको पानी पिलाते थे।
तो इस अच्छा, हाँ,
बट ये अभी ये लगा दिया गया कि वो पत्थर कोई ना तोड़ पाए, पानी मिल जाता है यहाँ उसको, हमेशा सभी को पानी मिलता है।
ये पत्थर कहाँ पे मिलते हैं? इसकी जो
ये पत्थर कहीं नहीं मिलेगा, ये Jinnatों का लगाया हुआ पत्थर है।
Jinnatों का लगाया हुआ ये मज़ार है या सिर्फ?
हाँ, ये ये मज़ार है, ये मज़ार भी है और ये पत्थर भी है।
हाँ, मज़ार के ऊपर ये पत्थर लगाया हुआ।
हाँ।
ये जो काले रंग के पिलर्स हैं, पत्थर हैं, ये कसौटी का पत्थर है। ये वही कसौटी का पत्थर है जो सुनहार सोने को जांचने के लिए इस्तेमाल करता है। और ये पत्थर का छोटा हिस्सा भी काफ़ी महंगा होता है। और यहाँ पर इस तरीके के आठ पिलर्स हैं जो कि कहा जाता है जिन्नात ने लगाए थे।
मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद आमिर क़ादरी फिर से एक बहुत ही ख़ास dargah शरीफ के व्लॉग के साथ। नाज़रीन, मैं मौजूद हूँ मुल्क हिंदुस्तान की रियासत हरियाणा में, और हरियाणा में शहर है panipat. panipat के जो शहंशाह कहलाते हैं वो हैं हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह, जिनका नूरानी गुंबद आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैं आज हाजिर आया हूँ। तो चलिए dargah शरीफ की ज़ियारत करते हैं सबसे पहले, और ज़ियारत के साथ ही साथ हज़रत की history और करामतों को भी जानते हैं, और यहाँ पर कैसे आते हैं, जो रूट है, जो आने का एड्रेस है, तमाम चीज़ें मैं यहाँ इंशाअल्लाह इस वीडियो में आपको शेयर करने की कोशिश करूँगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल we love Islam को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए dargah शरीफ के अंदर चलते हैं।
नाज़रीन, इस बात को अपने जहन में रखें कि हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम हज़रत शरफुद्दीन नौमानी है और हज़रत bu Ali Shah Qalandar के वालिद साहिब का नाम हज़रत सालार फ़खरुद्दीन इराक़ी नौमानी रहमतुल्लाह अलैह और आपकी वालिदा मोहतरमा का नाम हज़रत सैयदा हाफिज़ा जमाल बी साहिबा बिनते सैयद नेमतुल्लाह शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह। नाज़रीन, हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह के वालिद साहिब हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा नुअमान बिन साबित रदी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से हैं। इसीलिए आपके नाम के साथ भी नौमानी लिखा जाता है, क्योंकि हज़रत इमाम आज़म का असल नाम नौमान है और आपकी वालिदा जो हैं ये सैयदज़ादी हैं। हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 605 हिजरी मुताबिक 1209 ईस्वी में इंडिया के रियासत हरियाणा के शहर panipat में हुई। और जब आप पैदा हुए उस वक्त दिल्ली में बादशाह कुतुबुद्दीन ऐबक की हुकूमत थी। हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह की इब्तिदाई तालीम आपके वालिद साहिब ने ही की, क्योंकि आपके वालिद भी, जिनका नाम हज़रत सालार फ़खरुद्दीन इराक़ी रहमतुल्लाह अलैह हैं, एक बड़े आलिम दीन और इल्म तसव्वुफ़ के माहिर थे। फिर जब आप थोड़े बड़े हुए तो आपकी आला तालीम के लिए आपको दिल्ली में मदरसा बाम बहिश्त में पढ़ने के लिए भेज दिया गया। वहाँ आपने तालीम मुकम्मल करने के बाद फिर उसी मदरसे में पढ़ाना भी शुरू कर दिया और वहीं पर एक मस्जिद थी जिसका नाम क़ुव्वतुल इस्लाम था। वहाँ आपको ख़तीब व इमाम भी बना दिया गया और तकरीबन बारह साल तक हज़रत शरफुद्दीन bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह ने उसी मस्जिद में ख़िताब फ़रमाया। एक दिन आप दिल्ली की क़ुव्वतुल इस्लाम मस्जिद में बयान फ़रमा रहे थे कि एक दरवेश वहाँ आते हैं और फ़रमाते हैं कि ए शरफुद्दीन, कब तक तुम इन्हीं चीज़ों में लगे रहोगे? तुम सिर्फ इन सब चीज़ों के लिए नहीं आए हो। अल्लाह ने तुम्हें एक अजीम मकसद के लिए पैदा किया है। उन मर्द कलंदर, उन दरवेश की बातों में ऐसा असर था कि हज़रत शरफुद्दीन की दिल की दुनिया बदल गई और आपने वो इमामत व ख़िताबत छोड़ दी और वहीं मस्जिद के बाजू में कुतुब मीनार भी था। हाँ नाज़रीन, ये वही कुतुब मीनार है जो आज भी दिल्ली में सही सलामत है। तो उसी कुतुब मीनार के करीब में एक कमरे में आपने एतकाफ़ किया और इस कदर एतकाफ़ में बैठे, अल्लाह के ज़िक्र में बैठे कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको क़ुव्वत अब्दाली का मुकाम अता कर दिया। अब ये क़ुव्वत अब्दाली क्या है? इसका असल मुकाम तो अल्लाह देने वाला जाने, जिसके सदक़े में मिला वो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने और जिसको मिला वो कलंदर बू अली शाह जाने। अल्लाह अकबर। मगर जिसको भी क़ुव्वत अब्दाली अता होती है वो जज्ब के आलम में चला जाता है, उसका ताल्लुक़ दुनिया से हटकर अल्लाह से जुड़ जाता है। हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े आलिम दीन और अज़ीम मुफ्ती भी थे, मगर जब आप पर जज्ब तारी हुआ तो आपने अपनी सारी किताबें उठाकर दिल्ली के यमुना नदी में डाल दी। इसके बाद आपने इबादत और रियाज़त शुरू कर दी। अब यहाँ तक जो है हज़रत शरफुद्दीन नोमानी शरफुद्दीन ही थे। अब आप शरफुद्दीन से bu Ali Shah Qalandar कैसे बने ये जानते हैं। इसमें दो रिवायतें बयान की जाती हैं। पहली ये है कि जब हज़रत शरफुद्दीन आलम जज्ब में बैठे हुए थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपको दीदार हुआ। सरकार ने फरमाया कि ए शरफुद्दीन, मांगो, जो मांगोगे अता किया जाएगा। सुबहान अल्लाह। तो हज़रत शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज़ की कि हुज़ूर मुझे अली बना दीजिए। तो सरकार ने फरमाया नहीं, अली सिर्फ एक ही है, दूसरा कोई अली नहीं बन सकता। अल्लाह अकबर। तो फिर अर्ज़ की कि हुज़ूर मुझे आप बुए अली बना दीजिए। सुबहान अल्लाह। यानी अली का दीवाना, अली से सीधा फैज़ हासिल करने वाला या रसूल अल्लाह मुझे बना दीजिए। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको बुए अली बना दिया। सुबहान अल्लाह। दूसरी रिवायत यह है कि करनाल के इलाके में नदी के करीब सरकार खड़े होकर के चिल्ला फरमा रहे थे तो एक आवाज़ आई, ए शरफुद्दीन तुम अभी यहाँ से चले जाओ, तुम्हारा चिल्ला कबूल हो गया है, तुम्हारी अल्लाह की इबादत कबूल हो गई है। मगर हज़रत कलंदर बरहक वहीं पर खड़े रहे ताकि और कुछ अता हो जाए। फिर वो आवाज़ देने वाले बुज़ुर्ग वहाँ पर आते हैं, हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह को उठा कर के नदी के किनारे डाल देते हैं। वहाँ डालने के बाद वो बुज़ुर्ग जो हैं हज़रत bu Ali Shah Qalandar के पास आकर के अपनी एक ख़ास नज़र उन पर डालते हैं। जैसे ही उन बुज़ुर्ग की नज़र bu Ali Shah Qalandar पर पड़नी थी, आपकी दिल की दुनिया बदल गई। उसी नज़र में आपको जो भी अता करना था सब कुछ अता कर दिया गया। किसी शायर ने क्या ही खूब कहा है कि तूने पी किताबों से, मैंने पी निगाहों से, तूने पी किताबों से, मैंने पी निगाहों से, इतना ही फ़र्क साकी है तेरे मेरे पीने में। सुबहान अल्लाह। जब नज़र से पिला दिया गया, फिर कुछ कलिमात सिखाए। नाज़रीन, आप जानते हैं वो बुज़ुर्ग कौन हैं? वो कोई और नहीं बल्कि मौला अली शेर खुदा हैदर कर्रार रदी अल्लाह ताला अन्हु थे। सुबहान अल्लाह, जो रूहानी तौर पर वहाँ तशरीफ़ लाए थे। तो उस दिन से हज़रत शरफुद्दीन बू अली के नाम से मशहूर हो गए। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, आप अपने जहन में ये एक नुक्ता भी जहन नशीन कर दें कि कलंदरों के अलामात में से एक अलामत ये भी होती है, उनका एक मर्तबा ये भी होता है कि वो सीधे, वो डायरेक्ट मौला अली से फ़ैज़ हासिल करते हैं। सुबहान अल्लाह। तो कलंदर बरहक हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह भी सीधा मौला अली ही से फ़ैज़ हासिल करते हैं। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि हज़रत bu Ali Shah Qalandar और हज़रत अमीर खुसरू की मुलाकात भी हुई थी? हाँ नाज़रीन, ये वही हज़रत अमीर खुसरू हैं जो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही के मुरीद ख़ास और ख़लीफ़ा ख़ास हैं, जिनसे महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया बेपनाह मोहब्बत फ़रमाते थे। और हज़रत अमीर खुसरू उर्दू और फ़ारसी के एक अज़ीम शायर भी गुज़रे हैं। तो वाक़या कुछ इस तरीक़े से होता है कि उस वक्त के जो बादशाह वहाँ पर मौजूद थे दिल्ली में, वो थे सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी। वो भी औलिया अल्लाह के बड़े ही आशिक थे, बड़े ही अक़ीदतमंद थे। तो उन्होंने एक मरतबा हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में नजराना हदिया पेश करने का सोचा, मगर यह कलंदर बरहक किसी भी बादशाह का अता किया हुआ नजराना कबूल नहीं करते थे। तो उन्होंने ये तरतीब सोची कि वो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के पास गए और कहा कि हुज़ूर, मैं हज़रत bu Ali Shah Qalandar की बारगाह में एक छोटा सा नजराना पेश करना चाहता हूँ, आप कुछ इसका रास्ता बता दें। तो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने हज़रत अमीर खुसरू को बुलवाया और कहा कि अमीर खुसरू, तुम सीधा हरियाणा panipat चले जाओ, वहाँ पर bu Ali Shah Qalandar से मुलाकात करना।
मुझ नाचीज़ का उन्हें सलाम भी कह देना और सुल्तान की कुछ चीज़ें हैं, कुछ अतियात हैं, वो भी हज़रत bu Ali Shah Qalandar की बारगाह में पेश कर देना। फिर हज़रत अमीर खुसरू रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली से रवाना हो जाते हैं panipat के लिए। panipat पहुंचने के बाद हज़रत bu Ali Shah Qalandar की बारगाह के बाहर खड़े होते हैं। वहाँ एक खादिम से कहते हैं कि अंदर जाकर के bu Ali Shah Qalandar से कह देना कि दिल्ली से अमीर खुसरू जो हैं मुलाकात की नीयत से यहाँ पर आए हैं। तो खादिम जाकर के अंदर कहते हैं कि हुज़ूर अमीर खुसरू यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। नाज़रीन, हज़रत अमीर खुसरू जो हैं हज़रत bu Ali Shah Qalandar से उम्र में काफ़ी छोटे थे, लेकिन हज़रत अमीर खुसरू का चर्चा, आपकी शोहरत उस ज़माने में काफ़ी फैली हुई थी, इस वजह से कि आपके जो कलाम थे वो बड़े मशहूर थे। तो हज़रत bu Ali Shah Qalandar भी हज़रत अमीर खुसरू को पहचानते थे। कहा कि अंदर उन्हें बुलवाइए। जैसे हज़रत अमीर खुसरू अंदर आते हैं तो हज़रत bu Ali Shah Qalandar हज़रत अमीर खुसरू को देख कर के बड़ा खुश होते हैं और हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के हालात भी पूछते हैं। फिर हज़रत bu Ali Shah Qalandar ने हज़रत अमीर खुसरू से फ़रमाया कि ए अमीर खुसरू, मुझे भी आप अपना कोई कलाम सुना दें। तो हज़रत अमीर खुसरू ने अपने कलाम सुनाना शुरू किए। एक महफ़िल सज गई, एक कैफियत तारी हो गई थी। फिर कलाम सुनाने के बाद हज़रत bu Ali Shah Qalandar ने फरमाया कि ए अमीर, तुम्हारे कलाम बड़े ही उम्दा हैं, हमें तुम्हारे कलाम बड़े पसंद आए, चलो मैं भी अपना लिखा हुआ एक कलाम सुनाता हूँ। सुबहान अल्लाह, महफ़िल में चार चांद लग गए थे। फिर हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह अपना लिखा हुआ कलाम पेश करते हैं और सारी महफ़िल और हज़रत अमीर खुसरू उस मुक़द्दस कलाम को सुनते हैं। उस कलाम को सुनकर के हज़रत अमीर खुसरू की आंखों से आंसू जारी हो गए, आप रोने लगे। कलाम ख़त्म करने के बाद हज़रत bu Ali Shah Qalandar ने पूछा कि ए अमीर, तुम क्यों रो रहे थे? क्या तुम्हें कलाम समझ में आ गया इसलिए रो रहे थे, या फिर तुम्हें मेरा कलाम कुछ भी समझ में ना आया इसलिए रो रहे थे? अल्लाह अकबर, औलिया अल्लाह की बातें ही निराली होती हैं। तो हज़रत अमीर खुसरू ने अर्ज़ की कि हुज़ूर, आपका कलाम सुनाना और मुझ नाचिज़ का सुनना ये एक बायस फ़ख्र है, ये फ़ख्र की बात है, लेकिन हुज़ूर मुझे आपका कलाम समझ में नहीं आया, इसी वजह से मैं रो रहा था और एक कैफियत भी तारी हो गई थी जिसकी वजह से मेरे आँखों से जो है आंसू जारी हो गए थे। तो नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि वो कैसे कलाम होंगे हज़रत bu Ali Shah Qalandar के, उसकी कैसी गहराई होगी कि अपने वक्त के बड़े शायर जिनको हर तरह का इल्म व फ़नून हासिल था वो भी सही ढंग से समझ नहीं पाए थे। इसके बाद हज़रत अमीर खुसरू जो हैं सुल्तान का तोहफ़ा पेश करते हैं और क्योंकि वो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के ज़रिए से आया था और वो तोहफ़ा हज़रत अमीर खुसरू ने पेश किया था सुल्तान की तरफ से, तो उस तोहफ़े को हज़रत bu Ali Shah Qalandar ने कबूल फरमा लिया। नाज़रीन, हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह की एक मशहूर करामत है, आप उसे भी सुन लें।
वाक़या यूँ हुआ कि एक मरतबा हज़रत bu Ali Shah Qalandar Rahmatullahi Aleh panipat के एक बाज़ार में खड़े हुए थे। वहाँ से एक नौजवान अपना चेहरा छुपाते हुए गुज़र रहा था, तो हज़रत ने उसको उसके नाम के साथ पुकारा कि ए अमर सिंह इधर आओ। नौजवान परेशान कि मैंने तो अपना चेहरा छुपा रखा है, किसने मुझे पहचान लिया। हज़रत ने दूसरी मरतबा पुकारा, ए अमर सिंह इधर आओ। नौजवान हज़रत के पास जाता है और कहता है कि ए बाबा, तुमने मुझे कैसे पहचान लिया, तुम मुझे कैसे जानते हो? तो हज़रत ने फरमाया कि ए अमर सिंह, मैं सिर्फ तुम्हें नहीं, तुम्हारे बाप दादा, तुम्हारे तमाम आबा व अजदाद का नाम भी जानता हूँ और ये भी जानता हूँ कि यहाँ कई साल पहले तुम्हारे बाप दादाओं के ज़माने में एक जंग हुई थी जिसकी वजह से तुम्हारे ख़ानदान की सारी ज़मीनें छीन ली गईं। फिर उस जंग में एक औरत जो पेट से थी, जिसके पेट में बच्चा था, वो अपनी जान बचा कर के सहारनपुर चले गई। फिर सहारनपुर में उसने एक बच्चे को जन्म दिया। वो बच्चा कोई और नहीं बल्कि तुम ही हो अमर सिंह, और वो औरत तुम्हारी माँ है। अल्लाह अकबर। ये तमाम बातें सुनकर कि वो नौजवान परेशान होता है कि ए हज़रत, आपको ये तमाम बातें कैसे पता हैं? या तो मेरी माँ जानती है या तो मैं जानता हूँ। तो हज़रत ने फरमाया कि मैं तमाम बातें जानता हूँ और ये भी जानता हूँ तुम panipat इसलिए आए हो ताकि वो तुम्हारी खोई हुई ज़मीनें तुम्हें वापस मिल जाए। फिर उस नौजवान ने कहा कि हज़रत, आपको ये तमाम बातें कैसे पता हैं? तो हज़रत ने फरमाया कि वो अल्लाह है जो मेरा मालिक है, जिसने सबको पैदा किया, उसी ने मुझे ये तमाम बातें बताई हैं। मैं तुम्हें इस्लाम की दावत देता हूँ, कलमा पढ़ो और मुसलमान हो जाओ। तो उसने कहा कि ए बाबा, मैं अपनी माँ से इजाज़त लेना चाहता हूँ। तो हज़रत ने कहा ठीक है, जाओ अपनी माँ से इजाज़त ले लो। तो फ़ौरन पूरी तेज़ी के साथ जो है panipat से सहारनपुर के लिए रवाना हो जाता है। panipat से सहारनपुर जो है तकरीबन सौ किलोमीटर की दूरी पर है और सहारनपुर जो है यूपी का एक जो है शहर है। तो बहरहाल अपनी पूरी तेज़ी के साथ सहारनपुर पहुंचता है। जैसे ही अपने घर पहुंचता है तो देखता है कि उसकी माँ एक फ़कीर बाबा को कुछ खाना खिला रही है, कुछ दे रही है। जब उसने गौर किया तो देखा कि वो फ़कीर बाबा कोई और नहीं बल्कि हज़रत bu Ali Shah Qalandar थे। वो देख कर के परेशान होता है, मैं पूरी तेज़ी के साथ यहाँ पर पहुँचा लेकिन हज़रत तो यहाँ पर पहले से पहुँच गए हैं। फिर उसने अपनी माँ को तमाम वाक़या सुनाया और कहा कि हज़रत चाहते हैं कि मैं कलमा पढ़ूँ और मुसलमान हो जाऊँ। तो उसकी माँ कहने लगती है, इतना सब कुछ जानने वाला शख्स कोई झूठा नहीं हो सकता, तुम कलमा पढ़ो और मुसलमान हो जाओ, और हाँ मुझे भी कलमा पढ़ाओ। फिर दोनों माँ बेटे जो हैं कलमा पढ़ कर के मुसलमान हो जाते हैं। इसके बाद हज़रत ने जो उसकी खोई हुई ज़मीन थी panipat में, वो तमाम ज़मीनें जो हैं माँ बेटे के हवाले हज़रत करवा देते हैं। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, हज़रत bu Ali Shah Qalandar Rahmatullahi Aleh का विसाल मुबारक नौ रमज़ान सात सौ चौबीस हिजरी मुताबिक तेरह सौ तेईस ईस्वी में हुआ और आपकी कुल उम्र शरीफ तकरीबन एक सौ पंद्रह साल की हुई।
आज भी लोग दूर दराज से आपकी बारगाह में हाज़िरी देते हैं और जो भी सच्चे दिल से मन्नत या मुराद हज़रत की बारगाह में लोग मानते हैं और जो है हज़रत की वसीले से अल्लाह से दुआ करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला हज़रत की बरकतों से आपकी नेक और जायज़ मुरादें पूरी कर देता है। लोग दूर दूर से यहाँ पर हाज़िरी देते हैं और ख़ुसूसियत के साथ जिन लोगों पर जिन्नात, जादू वगैरह के असरात हो जाते हैं वो लोग भी कसीर तादाद में यहाँ पर हाज़िर होते हैं और अल्लाह ताला हज़रत के सदक़े से उनको जो है शिफ़ा अता फ़रमा देता है। नाज़रीन, जिस मज़ार शरीफ की आप ज़ियारत कर रहे हैं ये मज़ार शरीफ हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह की है और आपकी मज़ार शरीफ के दाहिने जानिब यानी राइट साइड में अगर हम जाएंगे तो अंदर एक और मज़ार शरीफ है। ये मज़ार शरीफ है हज़रत मुबारक ख़ान साहिब रहमतुल्लाह अलैह की और जैसे कि बोर्ड पर लिखा हुआ है ये जो हैं हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह की जिगरी दोस्त थे, यानी बहुत ही ख़ास दोस्त थे। इनकी मज़ार शरीफ भी अंदर आपको देखने के लिए मिलेगी, आप इसकी भी ज़ियारत करते हुए यहाँ पर जा सकते हैं। हज़रत bu Ali Shah Qalandar रहमतुल्लाह अलैह का उर्स शरीफ हर साल रमज़ान की नौ तारीख को बड़े ही शान के साथ मनाया जाता है। दोस्तों, अभी आप ये सोच रहे होंगे कि अगर आपको इस dargah शरीफ पर जाना है तो कैसे जाएं, तो मैं जिस तरीक़े से गया था वही तरीक़ा मैं आपको बता देता हूँ। मैं गया था यहाँ पर दिल्ली से, तो दिल्ली में जो है कश्मीरी गेट नामी एक इलाका मौजूद है। कश्मीरी गेट के बस स्टैंड में अगर आप चले जाएंगे दिल्ली में तो वहाँ से डायरेक्ट आपको panipat के लिए बस मिल जाएगी। तकरीबन दिल्ली से नब्बे किलोमीटर की दूरी पर हज़रत की dargah शरीफ मौजूद है। आप panipat आने के बाद किसी भी ऑटो रिक्शा वाले से ये कहें कि हमें कलंदर साहब की बड़ी dargah शरीफ जाना है तो आपको हज़रत bu Ali Shah Qalandar की dargah पर कोई भी ऑटो वाला जो है इंशाअल्लाह पहुंचा देगा।
ये पत्थर जो है ये मौसम बताता है।
मौसम बताता है।
ये हज़रत के टाइम का पत्थर लगा हुआ है। ये इधर से अगर बारिश होगी, पश्चिम से बारिश होगी, इस पर ऑटोमेटिक बूंदे आ जाएंगी, एकदम डार्क हो जाएगा, इससे भी ज़्यादा डार्क हो जाएगा। येलो है ना अभी, पूरा डार्क हो जाएगा एकदम, बारिश की बूंदें आ जाएंगी इस पर।
हाँ, अल्लाह,
जिधर से भी बारिश होगी, इसलिए ये निशानात पहले के थे, हज़रत के टाइम पे लगाए हुए पत्थर। ये ये पत्थर अंदर है, जहरमुरा पत्थर बोलते हैं।
अच्छा,
नवाब जहांगीर के वज़ीर नवाब मुकर्रम अली खां,
नवाब जहांगीर के
हाँ वज़ीर नवाब मुकर्रम अली खां, आपकी ख्वाहिश थी कि मेरे घर से जो इंतकाल कर जाएं आपके कदमों में दफन हो जाए।
मुकर्रम अली ख़ान जी।
ये जगह नवाब ने अपने लिए पहले ही तामीर कर गए थे। और ये पत्थर जो था हज़रत के टाइम का पत्थर, इसको बोलते हैं जहर मुरा पत्थर।
कौन सा पत्थर?
जहर मुरा पत्थर, ये हर जहर को मारता है।
जहर मोरा पत्थर। जहर को
सांप सांप बिच्छू कुछ भी काट ले आपको, इसका पानी पिला दीजिए, इसको शिफा मिल जाएगा।
जी
पहले लोग इसको पत्थर तोड़ के ले जा रहे थे, थोड़ा थोड़ा ले जाके पानी में डाल के उसको पानी पिलाते थे।
तो इस अच्छा, हाँ,
बट ये अभी ये लगा दिया गया कि वो पत्थर कोई ना तोड़ पाए, पानी मिल जाता है यहाँ उसको, हमेशा सभी को पानी मिलता है।
ये पत्थर कहाँ पे मिलते हैं इसकी जो
ये पत्थर कहीं नहीं मिलेगा, ये Jinnatों का लगाया हुआ पत्थर है।
Jinnatों का लगाया हुआ?
हाँ, ये ये मज़ार है, ये मज़ार भी है और ये पत्थर भी है।
ये मज़ार है या सिर्फ? हाँ, मज़ार के ऊपर ये पत्थर लगाया हुआ।
हाँ,
तो अभी इससे फैज़ कैसे हासिल कर सकते हैं कोई लोग?
क्या करते हैं, अभी किसी को तकलीफ है तो ऊपर पानी डाल देते हैं, नीचे पाइप लगा हुआ है, वो पानी पाइप में बॉटल में जाता है,
हाँ, अच्छा, तो इस पे बहाने से नीचे से पानी निकल करके बॉटल में आ जाता।
निकल जाता है, बॉटल में आ जाता है, वो फिर पानी पिलाते हैं।
तो पानी अपने पास हमेशा रखो, कोई भी जहर को वो तोड़ सकता है।
हाँ जी, हाँ
माशाअल्लाह, ये भी एक ज़िंदा करामत है औलिया अल्लाह की।
ये जी हाँ,
ये बिल्कुल एक तो पत्थर के का कमाल है, दूसरा हज़रत bu Ali Shah Qalandar का फैज़ान है।
जी सब करम है सरकार का फैज़ है बिल्कुल।
बिल्कुल,
ये नवाब मुकर्रम अली नवाब जहांगीर के वज़ीर, बड़े बड़े पिलर हैं, सब सब सब।
ये ऊपर भी पूरा पत्थर ही है। इंशाअल्लाह। तो नाज़रीन, ये था हज़रत bu Ali Shah Qalandar Rahmatullahi Aleh का वीडियो और आपकी history, करामत वगैरह। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कर दें। जब भी मौका मिले इस बारगाह में हाज़िरी देने की कोशिश ज़रूर करें। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि मौला करीम हज़रत bu Ali Shah Qalandar Rahmatullahi Aleh के सदक़े से आप सभी को सलामत रखे और आप सबकी नेक और जायज़ मुरादें पूरी करें। अस्सलाम वालेकुम।